हेलो डियर स्टूडेंट, ये क्वेश्चन कर रहा है कि a tennis ball bounces down a flight of stairs striking each step in turn and rebounding to the height of the step above. ये बहुत सारी स्टेप्स बनी हुई है यहाँ पे, खूब सारी सीढ़ियाँ हैं। हर एक सीढ़ी की जो ऊंचाई है वो कितनी दे रखी है हमको, डी दे रखी है, और ये बार बार ऐसे रिबाउंड कर रही है। जैसे ये कहीं से भी आई इतनी ऊंचाई से और वापस ये सीढ़ी की इस ऊंचाई तक, अ, रिबाउंड हो रही है, देन फिर वो यहाँ से गिर रही है और इस सीढ़ी की ऊंचाई तक रिबाउंड हो रही है, और ऐसा जो है वो सक्सेसिवली चल रहा है। Uh, if the height of each step is d, अगर हर एक स्टेप की हाइट डी है तो कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन इज, तो कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन कितना है? देखो इसमें मैं आपको इतनी सी बात बताना चाहूँगा सबसे पहले कि जैसे ये आपके पास में कोई collision हो रहा है, कोई भी बॉल जो है वो जब एच हाइट से गिरती है एंड, uh, वापस ऊपर की तरफ जाती है, मान लीजिए एच हाइट तक, कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन अगर ई है तो इनमें जो रिलेशन होता है वो होता है h is equal to E square into h. क्योंकि इनइलास्टिक collision है तो ऑब्वियसली एक रिबाउंड करने के बाद में, टिप्पा खाने के बाद में जिस ऊंचाई पर जाएगी वो ऊंचाई पहले से कम होगी और उसका जो एक्सप्रेशन है वो ई स्क्वायर इंटू एच से दिया जाता है। अब आप जरा यहाँ पे देखो कि यार ये जो ये वाली जो ऊंचाई है जिससे वो गिर रही है वो है डी प्लस डी मतलब टू डी, एच बराबर है टू डी। जिस हाइट पे वो वापस जा रही है वो हाइट है केवल डी, तो एच बराबर ई स्क्वायर इंटू एच है। अब ये अगर डी है और ये टू डी है तो डी से डी कट गया एंड ई स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में, हाफ। ई का वैल्यू आ गया आपके पास में one upon root two. One upon root two is the correct answer of this question. Okay, तो आपको यार ये सबसे इंपॉर्टेंट है, एक तो ये फॉर्मूले याद होने चाहिए, है ना। एक और खास बात, चलो यहाँ पे बातें होते होते एक बात मैं आपसे और शेयर करना चाहूँगा कि कभी भी जब इस तरह से बॉल स्ट्राइक करती है तो पहले अगर वेलोसिटी अगर यू है और collision के बाद में वेलोसिटी v है, तो collision के बाद में जो वेलोसिटी होती है वो e इंटू यू होती है। जैसे हाइट का ही रिलेशन है ना, वैसे जो टाइम का रिलेशन है वो है v is equals to E U. तो ये दोनों रिलेशंस आपको इसके अंदर याद रहने चाहिए एंड, uh, डेफिनेटली ये आपको बहुत बहुत हेल्प करेंगे अगर आपको याद है तो एग्जाम में टाइम बचाएंगे। Thank you so much and God bless you.